किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सितंबर के महीने में लगाई जाने वाली कुछ ऐसी सब्जियों के बारे में जिनसे किसान भाई लाखों की कमाई कर सकते हैं। अगस्त का महीना ख़त्म होने को है और सितंबर के महीने में किसान भाई कुछ ऐसी चुनिंदा सब्जियों की अगेती बुवाई कर सकते हैं जिनसे किसान भाई लाखों का मुनाफा कमा सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए, वीडियो को लाइक कर सकते हैं ताकि आगे भी खेती बाड़ी से संबंधित नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। किसान भाइयों, अगर आप भी सितंबर के महीने में सब्जियों की खेती करना चाहते हैं तो कुछ ऐसी सब्जियां हैं जिनकी बुवाई कर किसान भाई लाखों रुपए कमा सकते हैं। पहली सब्जी आती है मटर की खेती। मटर एक सब्जी वर्गीय फसल है। खास करके अगर आप सितंबर महीने में मटर की खेती करते हैं तो मंडी भाव काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। मटर की अगेती खेती से भी लाखों रुपए कमाए जा सकते हैं। अगर आप सितंबर में मटर की बुवाई करते हैं तो किसान भाइयों 60 से 70 दिन में आपकी हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है और मटर का शुरुआती मंडी भाव काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। आप मटर की खेती से भी बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं। इसके अलावा किसान भाई सितंबर के महीने में धनिया की खेती कर सकते हैं। धनिया का जो अगेती बुवाई का जो भाव मिलता है वो किसानों को सबसे ज़्यादा मिलता है। सितंबर में बारिश भी कम होती है जिससे धनिया का अंकुरण आसानी से हो जाता है। आप धनिया की बुवाई क्यारियाँ या बेड बनाकर आसानी से कर सकते हैं और धनिया की खेती से भी बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं। धनिया की खेती के अलावा किसान भाई आप हरी मेथी की खेती कर सकते हैं। सब्जी वर्गीय फसलों के रूप में मेथी का मंडी भाव भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। इसकी खेती में भी लागत कम आती है। मेथी की बुवाई भी आप आसानी से क्यारियाँ या बेड बनाकर आसानी से इसकी बुवाई कर सकते हैं। मेथी के अलावा किसान भाइयों आप सितंबर के महीने में अगेती मूली की बुवाई कर सकते हैं। मूली की बुवाई आपको मेड़ बनाकर करना है ताकि बरसात से मूली की फसल को कोई भी ज़्यादा नुकसान ना हो। मूली की खेती एक ऐसी खेती है जिसका मंडी भाव काफ़ी अगेती के रूप में बढ़िया मिलता है। अगेती खेती करते हैं तो और भी ज़्यादा मुनाफा आपको मिल जाता है। इसके अलावा किसान भाई गोभी की खेती कर सकते हैं, टमाटर की खेती कर सकते हैं, अगेती भिंडी की बुवाई भी किसान भाई कर सकते हैं। सितंबर के महीने में इन सब्जियों को लगाकर किसान भाई बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी फसलें हैं जैसे कि किसान भाई लौकी की बुवाई कर सकते हैं, किसान भाई बैंगन की खेती कर सकते हैं। सितंबर के महीने में आप इन सब्जियों को लगा सकते हैं जिससे कम लागत आती है और उत्पादन भी बढ़िया मिलता है। साथ ही अगेती अगर आप बुवाई करते हैं तो मंडी भाव भी काफ़ी अच्छा मिलता है। इससे किसानों को दो गुना फायदा होता है। किसान भाइयों आप भी इन सब्जियों को अगेती फसलों के रूप में सितंबर के महीने में लगा सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। जल्द आपसे मिलेंगे नए वीडियो में। धन्यवाद।